हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है ज्ञानार्थ अकेडमी यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी को पता भी है, आप सभी को मालूम है कि हमारे इस चैनल पर आपको jila darshan की जो सीरीज है वो करवाई जा रही है। उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए आज अपन जो पढ़ने वाले हैं वो सवाई माधोपुर जिला पढ़ने वाले हैं। कौन सा जिला पढ़ने वाले हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, सवाई माधोपुर जिला हम पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैंने आपको सिरोही जिला करवाया था, सिरोही जिला मैंने कंप्लीट करवा दिया था। आज अपन जो पढ़ने वाले हैं सवाई माधोपुर जिला पढ़ने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सवाई माधोपुर जिले में क्या है। सबसे पहले आप नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारा चैनल ज्ञानार्थ अकेडमी के नाम से। दूसरा, हमारा ऐप भी बना हुआ है ज्ञानार्थ अकेडमी के नाम से। प्ले स्टोर पर आप जाओगे तो सर्च करोगे ज्ञानार्थ अकेडमी के नाम से तो प्ले स्टोर पर आपको ये लोगो मिलेगा। इसी ऐप को आपको डाउनलोड करना और इस ऐप में आपको मिलने वाला क्या है तो इस ऐप के अंदर आपको एक तो फ्री कंटेंट मिलेगा, दूसरा कोई जिले की पीडीएफ है, इसके अलावा अदरवाइज जो भी आपका नई वैकेंसी से रिलेटेड जो वीडियो, सारे वीडियो आपको ऐप पर उपलब्ध होंगे। इसके अलावा हमारा इंस्टा पे आप डाउनलोड कर सकते हो, फेसबुक और टेलीग्राम और यूट्यूब। ठीक है, कोई क्वेरी हो तो इस नंबर पर आप ज़रूर कॉल कर सकते हो, कुछ आपको पूछना हो तो इस पर आप कॉल कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले अपन <clears throat> सवाई माधोपुर जिला जो है उसकी लोकेशन के बारे में बात करेंगे कि पड़ता किधर है। देखो, भूगोल के अंदर आपको हर एक जिला पता होना चाहिए कि हर एक जिला की जो दिशा है वो किस दिशा के अंदर बना हुआ, दूसरा कौन से जिलों के पास बना हुआ, क्योंकि भूगोल में है ना आपका सवाल जिलों से रिलेटेड ही पूछा जाता है। तो देखो, सबसे पहले ये आपका माधोपुर है, सवाई माधोपुर है ना, ये आपका सवाई माधोपुर जिला जो कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। क्लियर, ये वाला है ना, थोड़ा मैं इसको डार्क कर दूं तो ये लो, थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ इसको, जो कि आपको दिखने में थोड़ी सी आसानी हो जाए। ये लो, अब आराम से आपको दिख रहा होगा। तो ये सवाई माधोपुर जिला, ठीक है। अब सवाई माधोपुर जिले की सीमा की अगर बात कर ले तो सवाई माधोपुर जिला, सवाई माधोपुर जिला अंतर्राज्यीय सीमा भी बनाता है। किसके साथ? तो आपको याद रखना मध्य प्रदेश के साथ। सवाई माधोपुर की सीमा आपके भारत का एक राज्य सवाई माधोपुर को भी छू, मध्य प्रदेश को भी छूता है। क्लियर, यहां से आपका मध्य प्रदेश को छूता है। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूं अब राज्य की। तो देखो, अगर मैं क्लियरली बात करूं ना कितने हैं, तो देखो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला आपका करौली, गंगापुर सिटी, दौसा टोंक। दौसा टोंक के बाद अगर थोड़ी सी मैं बात करूँ ना, देखो नीचे अगर दिखाता हूँ आपको अच्छे से, अगर देख पाते हो आप तो देखो इधर आपका बूंदी भी टच हो रहा है, कोटा भी टच हो रहा है, यानी बूंदी भी आपका टच हो रहा और इधर आपका कोटा भी टच हो रहा। तो ये बूंदी और कोटा। तो सबसे पहले अपन अगर बात करें तो सबसे पहले आपका जो टच हो रहा, सबसे पहले मैं आपका यहाँ लिख देता हूँ करौली। कौन सा जिला? करौली जिला की सीमा जो है सवाई माधोपुर को छूती है। दूसरे जिले की अगर मैं बात करूं तो दूसरा जिला आपका हो जाएगा गंगापुर सिटी, जो कि एक नया जिला अभी हाल ही के अंदर बना था, गंगापुर सिटी।
तीसरे जिले की अगर मैं बात करूं तो तीसरा आपका जिला जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कौन सा? दौसा। कौन सा जिला हो जाएगा? दौसा। चौथे जिले की अगर मैं बात करूं तो चौथा जिला जो आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल आपको याद रखना टोंक। कौन सा जिला हो जाएगा? टोंक। पांचवें जिले की अगर मैं बात करूं तो पांचवा जिला आपका कौन सा हो जाएगा? पांचवा जिला होने वाला आपका बूंदी। और छठे जिले की अगर मैं बात करूं तो छठा जिला आपका हो जाएगा कोटा। बिल्कुल आपको ये याद रखना भूगोल की दृष्टि से बड़े इंपॉर्टेंट है। यहाँ से सवाल कभी तो क्रम से पूछ लिया जाता है कि भाई राजस्थान के ये जिले इनको पूर्व से पश्चिम के क्रम में सेट कीजिए, ठीक है। कभी कभी आपको पूछ लिया जाता है उत्तर से दक्षिण की तरफ सेट कीजिए, तो इसलिए आपको ये जिलों की जो लोकेशन है इसके आसपास के जो जिले हैं ना वो याद रखना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो मैंने बताया कि सवाई माधोपुर एक तो आपका मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश राज्य को छूता है। दूसरी मैंने बताया था आपको कौन कौन से जिले बताए थे। दूसरी मैं बात करूँ तो आपका दूसरा मैं बात करूं तो देखो एक तो आपका करौली जिला हो गया, करौली जिले को भी छूता है। दूसरा मैंने बताया था आपका गंगापुर सिटी, तीसरा मैंने बताया था दौसा, चौथा मैंने आपको बताया था टोंक, पांचवा मैंने आपको बूंदी बताया, छठा मैंने आपको कोटा बताया। यानी सवाई माधोपुर जो जिला है छह राज्यों के साथ और एक मध्य प्रदेश के साथ अपनी सीमा बनाता है। तो क्लियर हो गया आपका, यहाँ तक आपको कोई भी समस्या नहीं आना चाहिए, ठीक है। ये राजस्थान की सबसे उत्तरी सीमा है जो कि श्री गंगानगर जिले से टच होती है। राजस्थान की सबसे दक्षिणी सीमा बांसवाड़ा जिला और राजस्थान की पूर्वी सीमा धौलपुर और राजस्थान की पश्चिमी सीमा जैसलमेर, ठीक है। ये चार जिले हैं जो आपको बिल्कुल याद रखना। देखो राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई की अगर मैं बात कर लूँ तो राजस्थान में जो उत्तर से दक्षिण की लंबाई क्या है तो 826 किलोमीटर है। कितना है भाई? 826 किलोमीटर। और मैं बात कर लेता हूं अगर राजस्थान की पूर्व से पश्चिम की जो लंबाई है वो आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर है। कितनी है? आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर, बिल्कुल आपको याद रखना है। ये 826 है आपकी, ये आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर। अगर मैं बात कर लूँ राजस्थान की ऑल ओवर स्थलीय सीमा की तो आपको याद रखना 5920 किलोमीटर है। कितनी है? 5920 किलोमीटर। क्लियर? तो ये भी साथ का साथ ही आपको याद रखना। अंतर्राष्ट्रीय सीमा अगर आपसे पूछ लिया जाए तो 1070 किलोमीटर राजस्थान अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो कि एक निकटतम देश है पाकिस्तान, उससे बनाता है। अब आगे बढ़ते हैं। अब अपन सबसे पहले रणथंभौर दुर्ग की बात कर लेते हैं। सवाई माधोपुर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है ना वो दुर्ग है रणथंभौर। यहाँ से कई सवाल एग्जाम में बनते हैं। ये देखो ये आपके सामने बना हुआ भी आप अच्छे से देख सकते हो, ये आपके जो सामने नजर आ रहा ये आपके सामने बिल्कुल ये आपका रणथंभौर दुर्ग है। कौन सा दुर्ग है? तो आपका रणथंभौर दुर्ग है। क्लियर? आप अच्छे से इसे देख सकते हो। तो देखो सबसे पहले इसका निर्माण किसने करवाया? तो चौहान राजा रणथंभ देव ने करवाया। क्लियर? रणथंभौर दुर्ग का निर्माण चौहान राजा रणथंभ देव के द्वारा करवाया गया। एरण और गिरी दुर्ग की श्रेणी में आता है, ठीक है। अब एरण क्या होता है सर? तो एरण यानी जहां कंटीली झाड़ियां होती है ना, जिस दुर्ग के आसपास कंटीली झाड़ियां बनी होती है उसे एरण दुर्ग की श्रेणी में। गिरी दुर्ग यानी जो पहाड़ी पर बना होता उस दुर्ग को आप गिरी श्रेणी, गिरी दुर्ग की श्रेणी में रखते हो।
सवाई माधोपुर का दुर्ग है जिसे दुर्गाधिराज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दुर्गाधिराज कहा जाता है। क्लियर? एग्जाम में पूछा हुआ इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2013 में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल ये दुर्ग हमीर देव की वीरता के लिए प्रसिद्ध है और प्रवेश द्वार इसका नौ लखा दरवाजा कहलाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया, नौ लखा दरवाजा। अबुल फजल ने कहा है कि बाकी सब दुर्ग नंगे हैं जबकि ये एकमात्र दुर्ग है जो कि बख्तरबंद है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में पूछा। इस सारे सवाल मैंने जो लिए ना आपके सारे एग्जाम से पूछे हैं। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ 2013 की। देखो 2013 में मैं बात करूँ तो आपके छह दुर्गों को यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया था। एक इसमें से आपका था रणथंभौर। कौन सा दुर्ग? रणथंभौर। एक हो गया आपका रणथंभौर। दूसरे की मैं बात करूँ तो आपका हो गया गागरोन। कौन सा? गागरोन, जो कि जल दुर्ग की श्रेणी में आता ना। तीसरे की मैं बात करूँ तो आपका हो जाएगा जैसलमेर। कौन सा हो जाएगा? जैसलमेर दुर्ग, जिसे सोनारगढ़ भी कहा जाता है, ठीक है, या वही पहुंच सकता है जिसकी टांगे लोहे की हो। अगला सवाल, अगला दुर्ग, सॉरी सवाल नहीं आपका, रणथंभौर हो गया, गागरोन हो गया, जैसलमेर हो गया। एक आपका चित्तौड़गढ़ दुर्ग। कौन सा दुर्ग? चित्तौड़ दुर्ग, ठीक है। अगला आमेर दुर्ग। कौन सा दुर्ग? आमेर का जो किला है, आमेर का जो दुर्ग है, ये भी आपका किसमें शामिल है? तो यूनेस्को की सूची में शामिल। कितने हो गए आपके? एक, दो, तीन, चार, आम, और एक आपका जो बच गया वो बच गया कुंभलगढ़। कौन सा? कुंभलगढ़। तो ये छह जिले, सॉरी छह किले मैंने आपके सामने लिखे, छह दुर्ग आपके सामने लिखे, इन्हें यूनेस्को की सूची में 2013 के अंदर शामिल किया गया था, ठीक है। और एक छोटी सी आसान सी ट्रिक भी है जो बार बार आप सुनते हो, गाजर चीकू आम, वैसे भी आप याद रख सकते हो। इसके अलावा देखो नौ लखा दरवाजा तो आपका रणथंभौर दुर्ग का है, लेकिन मैं बात करूँ नौ लखा दुर्ग आपका कहाँ पड़ता है, तो नौ लखा दुर्ग की अगर मैं बात करता हूँ तो नौ लखा दुर्ग आपका जो पड़ता है कहाँ पड़ता है, तो नौ लखा दुर्ग आपका झालावाड़ में पड़ता है। कहाँ पड़ता है भाई? झालावाड़ में, ठीक है। बिल्कुल आपको याद रखना है, नौ लखा दुर्ग आपका कहाँ पड़ता है? झालावाड़ के अंदर पड़ता है। अब आगे बढ़ जाते हैं, सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है एक बार वापस से बता देता हूं मैं आपको। भाई रणथंभौर दुर्ग का जो निर्माण है वो रण रणथंभ चौहान के द्वारा करवाया गया था। दूसरी मैं बात कर लूँ तो एरण दुर्ग की श्रेणी में भी रखा जा सकता है, गिरी दुर्ग की श्रेणी में भी रखा जा सकता है। 2013 में यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया था। इसका जो दरवाजा है उसे नौ लखा दरवाजा के नाम से जाना जाता है। और अबुल फजल का जो महत्वपूर्ण कथन आपके सामने है, बाकी सब दुर्ग नंगे हैं जबकि ये एकमात्र ऐसा दुर्ग है जो कि बख्तरबंद है।
अब आगे बढ़ते हैं, इस दुर्ग के संबंध में जो कहावत है ना उनके बारे में अपन देख लेते हैं, ठीक है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल अक्सर बनता है। तो दुर्ग संबंधी कहावत, दुर्ग मिट्टी पत्थर और मानव द्वारा नहीं बल्कि देवताओं द्वारा निर्मित है, जहां कल्पना की कि चिड़िया भी विचरण नहीं कर सकती। ये जो है, ये जो वाक्य है, जो कहावत है, ये किसके लिए कही गई? तो आपको रणथंभौर दुर्ग के लिए कही गई है, ठीक है। ये देवताओं द्वारा निर्मित है या कि चिड़िया भी अपनी मर्जी से विचरण नहीं कर सकती, बिल्कुल आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बन सकता है। आगे बढ़ते हैं। अब दुर्ग के अंदर स्थित आपके जो पर्यटन स्थल है जिसमें मंदिर है, एक तो आपका श्री त्रिनेत्र गणेश मंदिर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। बादल महल आपका बना हुआ इसके अंदर, फूल महल आपका बना हुआ, पदमला तालाब ये एग्जाम में पूछा हुआ, पदमला तालाब और जोगी महल दोनों ही एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल आपको याद रखना है, दोनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे हुए हैं। देखो पदमला तालाब और जोगी महल, जोगी महल का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था आपको याद रखना है, हमीर देव चौहान के द्वारा करवाया था। जोरा भोरा महल ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, जोरा और भोरा महल ये भी एग्जाम में पूछा गया, एक अनाज का गोदाम है। पीर सदरुद्दीन की दरगाह जो पड़ती है आपकी कहाँ पड़ती है? ये सवाई माधोपुर रणथंभौर में पड़ती है, जबकि पीर कमरुद्दीन की दरगाह पूछ ले तो आपकी झुंझुनू में पड़ती है। सुपारी महल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सुपारी महल एक ऐसा महल मंदिर है जहाँ मंदिर मस्जिद गिरजाघर तीनों स्थित है आपके। बत्तीस खंभों की छतरी की बात कर लो तो बत्तीस खंभों की छतरी आपके सवाई माधोपुर में पड़ती भाई, कहाँ पड़ती है? बत्तीस खंभों की छतरी सवाई माधोपुर में। जबकि मैं बात कर लूँ चौरासी खंभों की छतरी, एक है आपके अस्सी खंभों की छतरी, क्लियर। तो देखो ये तो बत्तीस खंभों की छतरी है जिसे न्याय की छतरी भी कहा जाता है, ठीक है। जो आपके हमीर देव चौहान इन्होंने अपने पिता की स्मृति में बनाई थी, जबकि चौरासी खंभों की छतरी जो है ना आपकी बूंदी के अंदर पड़ती है, कहाँ पड़ती है? बूंदी में। और अस्सी खंभों की छतरी की मैं बात करूँ तो आपके कहाँ पड़ती है? अलवर के अंदर पड़ती है। कहाँ? अलवर के अंदर पड़ती है, बिल्कुल आपको याद रखना। इसके अलावा देखो मैं गेटोर की छतरियां जो कि आपके आमेर जयपुर के अंदर पड़ती है, कच्छावा राजवंश की छतरियां। और इसके अलावा मैं बात कर लूँ बड़ा बाग की छतरियां आपके जैसलमेर के अंदर पड़ती है, भाटी राजवंशों की, भाटी जो शासक हुए थे उनके राजवंश की छतरी है। इसके अलावा जसवंत थड़ा ये आपके जोधपुर के जो राजा थे उनकी छतरियां बनी हुई है जोधपुर के अंदर। देवी कुंड की छतरियों की बात कर लूँ तो बीकानेर के शासकों की छतरियां बनी हुई, देवी कुंड आपका बीकानेर में पड़ता है, बिल्कुल आपको याद रखना है, ठीक है। और आहड़, आहड़ के अंदर आपके मेवाड़ के जो शासक हुए वह उनकी राजाओं की छतरियां बनी हुई है।
देखो इसके अलावा यह शिव मंदिर भी बना हुआ आपका, लक्ष्मी नारायण मंदिर भी बना हुआ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये लक्ष्मी नारायण मंदिर जो है ना एग्जाम में पूछा गया भी। लक्ष्मी नारायण मंदिर आपका कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है सवाई माधोपुर में। रानीहाट तालाब, हमीर की कचहरी, रानी महल, खंडार का किला इंपॉर्टेंट एक बार एग्जाम में पूछा था, खंडार का किला भी आपका यही बना हुआ। इसके अलावा प्रमुख दरवाजों की बात कर ले तो एक तो सूरज पोल, त्रिपोलिया पोल, नौलखा और हाथी पोल, ये जो चार दरवाजे जो बने हुए आपके रणथंभौर दुर्ग में बने हुए, कौन कौन से? हाथी पोल, नौलखा दरवाजा, त्रिपोलिया पोल और सूरज पोल, ठीक है, ये आपको याद रखना। चौरासी खंभों की छतरी मैंने आपको बूंदी में बताई है, अस्सी खंभों की छतरी मैंने आपको अलवर में बताई है, बत्तीस खंभों की छतरी आपके सवाई माधोपुर में पड़ती है, ठीक है। इसके अलावा जोरा भोरा महल आपका जो कि अनाज का गोदाम है, ये जो आपका है सवाई माधोपुर में। सुपारी महल की बात करूँ तो मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर तीनों यहाँ बने हुए। इसके अलावा जोगी महल से कई बार सवाल बना, इसका संबंध सवाई माधोपुर में रणथंभौर दुर्ग से है। अब आगे बढ़ जाता है, यहाँ के प्रमुख मंदिर और मेलों की बात कर लेते हैं। चौथ माता, चौथ माता का जो मेला लगता है, चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर में, चौथ का बरवाड़ा स्थान का नाम है आपका, सवाई माधोपुर में पड़ता है या मेला लगता है आपका, ठीक है। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूँ आपका हरामन मेला, ये महाशिवरात्रि का मेला लगता है सिवाड़ सवाई माधोपुर में। भारत का अंतिम और बारहवां ज्योतिर्लिंग कहाँ पड़ता है आपका? बिल्कुल आपको याद रखना, सिवाड़ सवाई माधोपुर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? सिवाड़ सवाई माधोपुर में। चमत्कार जी का मेला जो लगता है आलपुर सवाई माधोपुर में लगता है, या ऋषभ देव को समर्पित है, ठीक है। ऋषभ देव आदिनाथ जो कि जैन जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर है, उनको समर्पित है आपका चमत्कार जी का मेला, यानी जैनों से रिलेटेड है। कूला नटनी का चबूतरा आपका सवाई माधोपुर में इंपॉर्टेंट है। गुमेश्वर महादेव आपका सिवाड़ सवाई माधोपुर में, अमरेश्वर महादेव का मंदिर भी आपका सवाई माधोपुर में, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। अमरेश्वर आरपीएससी ने पूछा है, गुमेश्वर भी आरपीएससी द्वारा पूछा गया। तो घुमेश्वर महादेव का जो मेला लगता है आपका सिवाड़ सवाई माधोपुर में, अमरेश्वर महादेव का मेला भी आपका कहाँ लगता है? सवाई माधोपुर में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है चौथ माता और घुमेश्वर और अमरेश्वर, ये इंपॉर्टेंट है, इन्हें आप जरूर एक बार देखकर। एक आपका जो बारहवां ज्योतिर्लिंग है, ठीक है, ये कहाँ पड़ता है? सवाई माधोपुर में पड़ता है आपके सिवाड़ के अंदर, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना होगा। अब भौगोलिक दृष्टि से अगर सवाई माधोपुर जिले की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं तो सबसे पहले तो सवाई माधोपुर जिले का जो आपका शुभंकर है वो बाघ है भाई। सवाई माधोपुर जिले का शुभंकर क्या है? बाघ, क्योंकि पहली टाइगर परियोजना, पहली बाघ परियोजना का जो संबंध है वो आपके सवाई माधोपुर से है। राजस्थान में सर्वाधिक बीहड़ भूमि सवाई माधोपुर में है। राज्य सवाई माधोपुर मध्य प्रदेश का सीमावर्ती जिला है। सवाई माधोपुर को 4 जून 2005 के बाद भरतपुर संभाग में शामिल कर लिया गया था, बिल्कुल आपको याद रखना। सर्वाधिक अमरूद उत्पादन जो होता है आपके सवाई माधोपुर में होता है। बांस टोरडा सवाई माधोपुर में संगमरमर की मूर्तियों के लिए फेमस है, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है भाई। बांस टोरडा सवाई माधोपुर में संगमरमर की मूर्तियों के लिए फेमस है। नदियों की बात कर ले तो देखो यहाँ चंबल नदी भी बहती है, बनास नदी भी बहती है, मोरेल भी बहती है, पार्वती भी बहती है, गंभीरी नदी भी बहती है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। देखो मैं बात कर लेता हूँ बीहड़ की रानी किसे कहा जाता है, ये सवाल एग्जाम में पूछा गया आपका।
बीहड़ की रानी, तो बीहड़ की जो रानी कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? करौली को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? करौली को। करौली जिले को बीहड़ की रानी कहा जाता है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। बीहड़ क्या होता है? तो बीहड़ के अंदर मतलब जब चंबल नदी है जो जल का कटाव होता है ना, उसके अंदर बड़े बड़े जो है ना खाइया बन जाती है, उसे बीहड़ कहा जाता है। एक भयंकर जंगल होता है और बड़ी बड़ी खाइया होती है, उसे बीहड़ के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल आपको याद रखना है। और मैं बात कर लूँ तो बीहड़ यानी आपके चंबल के किनारे एक फिल्म भी बनी हुई है, आपके जो आईपीएस है मनोज शर्मा, उनके ऊपर बनी हुई है, बड़ी अच्छी मूवी है, बारहवीं फेल मूवी है, उसको आप अच्छे से देखना। वो जो है मध्य प्रदेश के मोरना में जो आपका बीहड़ फैला हुआ वही के वो रहने वाले थे। बहुत ही अच्छी मूवी जिससे मोटिवेशन मिलता है, जरूर एक बार आप देखना, बहुत अच्छी मूवी है। आगे बढ़ते हैं और देखो इसमें ये याद रखना एक तो आपको सर्वाधिक अमरूद का उत्पादन जो होता है ना आपके सवाई माधोपुर में होता है, ठीक है। और सवाई माधोपुर को भरतपुर संभाग के अंदर कब शामिल किया गया? चार जून दो हज़ार पाँच को। भरतपुर संभाग में कौन कौन से जिले थे मैं आपको बता, कौन कौन से जिले शामिल है? एक तो आपका भरतपुर हो गया, आपका धौलपुर हो गया, करौली हो गया, सवाई माधोपुर हो गया, गंगापुर सिटी हो गया, ठीक है, और एक आपका डीग शामिल हो गया, ठीक है। मोरेल बांध, ये आपका मोस्ट इंपोर्टेंट, ये आपका वीडियो एग्जाम में पूछा गया भाई। वीडियो का जो मेंस एग्जाम हुआ था ना उसके अंदर ही आया था मोरेल, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। मोरेल बांध सवाई माधोपुर में मोरेल नदी पर श्योमता गांव के अंदर बना हुआ बड़ा ही इंपॉर्टेंट बांध, बार बार एग्जाम में पूछा जाता। ईसरदा बांध सवाई माधोपुर जिले में बनास नदी पर बना हुआ है, जबकि चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर में यह सबसे ज्यादा सीसा जस्ता का जो उत्पादन होता है सवाई माधोपुर में सबसे ज्यादा चौथ के बरवाड़ा में होता है, ठीक है। बाकी जावरमाला सीसा जस्ते की सबसे बड़ी खान है। मैण की छपाई का जो कार्य होता है सवाई माधोपुर में होता है, और मोम के दाबों के जो प्रिंट है वो सवाई माधोपुर के फेमस है, बिल्कुल आपको याद रखना, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। कला एवं संस्कृति की दृष्टि मैण की छपाई सवाई माधोपुर, मोम के दाबू सवाई माधोपुर। ईसरदा बांध और आपका मोरेल बांध सवाई माधोपुर में स्थित है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, देखो इसका वन्य जीव का जो अभ्यारण्य का जो दर्जा दिया गया था, अभ्यारण्य का जो दर्जा दिया था उन्नीस सौ पचपन में, और राष्ट्रीय बाघ परियोजना में कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ तिहत्तर में, जबकि राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया? उन्नीस सौ अस्सी में। जी तीन तिथियां जो आपको याद रखनी, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी। उन्नीस सौ पचपन में से अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया, उन्नीस सौ तिहत्तर में से बाघ परियोजना में शामिल किया गया, और उन्नीस सौ अस्सी में से राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। तीनों ही तिथियां बड़ी मोस्ट इंपोर्टेंट, तीनों आपको याद रखनी होगी। राजस्थान का पहला राष्ट्रीय उद्यान था, ठीक है। वर्तमान में राजस्थान के अंदर आपके तीन राष्ट्रीय उद्यान है, जिसमें से सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान आपका रणथंभौर था। रणथंभौर दुर्ग में स्थित है। देश की सबसे छोटी बाघ परियोजना आपको याद रखना है, देश की सबसे छोटी बाघ परियोजना। और वर्तमान के अंदर राजस्थान में पांच बाघ परियोजना है, आपको याद रखनी है।
उन्नीस सौ छियानवे में इको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट विश्व बैंक की सहायता से चलाया गया। 2004 में ये समाप्त हो गया था, ठीक है, आठ साल तक चला था, ठीक है। सवाल यूं बन सकता है कि इको डेवलपमेंट जो प्रोग्राम है इसका संबंध कौन से राष्ट्रीय उद्यान से है, तो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान से था। ये देखो तस्वीर में आप देख सकते हो, बिल्कुल ये रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है आपका, अच्छे से आप देख सकते हो। ये गेट पे आपका लिखा है रणथंभौर नेशनल पार्क। ऐतिहासिक रूप से थोड़ी बात कर ले तो देखो स्थापना सवाई माधो सिंह प्रथम के द्वारा नाइनटीन सॉरी सेवनटीन सिक्सटी थ्री में सत्रह सौ तिरसठ, कब? सत्रह सौ तिरसठ के अंदर की गई थी। गोविंद राज प्रथम चौहान वंश की स्थापना करी थी उन्नीस सौ सॉरी ग्यारह सौ चौरानवे के अंदर रणथंभौर में। गोविंद राज के बाद जो आए थे प्रहलादन वीर नारायण जैत्र सिंह शासक बने। जैत्र सिंह बत्तीस वर्षों के शासनकाल में मैंने अभी जैसे बताया था बत्तीस खंभों की छतरी बनाई गई, जिसे न्याय की छतरी भी कहा जाता है। हमीर देव चौहान की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। हमीर देव चौहान का जो कार्यकाल था ना आपका बारह सौ बयासी से लेकर तेरह सौ एक, एग्जाम में पूछा गया भाई, इंपॉर्टेंट है। ट्वेल्व एटी टू से लेकर थ्री जीरो वन बड़ा इंपॉर्टेंट आपको याद रखना होगा ये रूलिंग पीरियड, ये हमीर देव चौहान का। जैत्र सिंह के पुत्र थे और हट के लिए प्रसिद्ध थे, जिद्दी थे, हट के लिए प्रसिद्ध थे। सिंह गमन सतपुरुष वचन कदली फले एक बार, तीरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। एक बार अगर हमीर ने हट कर लिया तो वो उसको पूरा ही करके रहते हैं, ठीक है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट कहावत है, बार बार एग्जाम में पूछी जाती है। इसका जो संबंध है वो हमीर देव चौहान से है, जो कि सवाई माधोपुर के शासक थे। हमीर देव ने पंडित विश्व भट्ट के नेतृत्व में कोटि यज्ञ करवाया था। भाई कौन सा यज्ञ करवाया था? कोटि यज्ञ का जो संबंध है वो हमीर देव चौहान से, आपको याद रखना है। बारह सौ नब्बे ईस्वी में जलालुद्दीन खिलजी को पराजित किया था। बिल्कुल आपको याद रखना, कब? बारह सौ नब्बे ईस्वी के अंदर जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है, जो कि दिल्ली सल्तनत का उस समय खिलजी शासक था, जलालुद्दीन खिलजी को पराजित किया था बारह सौ नब्बे में। सबसे पहले हमीर देव चौहान का जो रूलिंग पीरियड है आपका बारह सौ बयासी से लेकर तेरह सौ एक है, बिल्कुल आपको याद रखना। जैत्र सिंह के पुत्र थे, इनके लिए कहावत फेमस है आपकी, सिंह गमन सतपुरुष वचन कतली फले न एक बार, तीर या तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। दूसरा कोटि यज्ञ जो कराया था हमीर देव चौहान ने कराया था। जलालुद्दीन खिलजी को जो पराजित किया था वो बारह सौ नब्बे ईस्वी में किया था। कब किया था? बारह सौ नब्बे ईस्वी में। रणथंभौर के युद्ध की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। तो रणथंभौर का युद्ध बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बनेगा। ग्यारह जुलाई तेरह सौ एक को हमीर देव और अलाउद्दीन खिलजी के मध्य लड़ा गया, जिसमें अलाउद्दीन खिलजी आपके विजयी रहे। हमीर देव के नेतृत्व नेतृत्व में केसरिया और रानी रंग देवी के नेतृत्व में जौहर हुआ। राजस्थान का प्रथम शाखा और जल जौहर पदमला के द्वारा किया गया।
पदमला तालाब के अंदर हुआ था। हमीर देव और अलाउद्दीन खिलजी के बीच नाराजगी का कारण मीर मोहम्मद शाह और अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था। अब देखो यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं निकालता हूँ। सबसे पहले तो ये तिथि आपको याद रखनी कि भाई राजस्थान का प्रथम शाखा कब हुआ था? 11 जुलाई 1301, 11 जुलाई 1301। राजस्थान का जो प्रथम शाखा हुआ था 11 जुलाई 1301, 11 जुलाई 1301 में हुआ था, ठीक है। दूसरा देखो किन किन के मध्य हुआ था युद्ध, तो आपको याद रखना है तो हमीरदेव चौहान, दूसरा आपका खिलजी शासक था अलाउद्दीन खिलजी के मध्य लड़ा गया, जिसमें अलाउद्दीन खिलजी की विजय हुई। इसके बाद देखो केसरिया जो किया गया था वो हमीरदेव के नेतृत्व में किया गया था, जबकि जौहर जो किया गया था वो रंग देवी के नेतृत्व में। बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बन सकता है कि भाई आपका जो राजस्थान का प्रथम शाखा है उसके अंदर आपका जौहर है जो किसके नेतृत्व में किया गया? रंग देवी के नेतृत्व में। राजस्थान का प्रथम शाखा है, बिल्कुल आपको याद रखना, राजस्थान का प्रथम शाखा। अगर मैं पूछ लूं राजस्थान का दूसरा शाखा कौन सा है तो आप सभी को ज्ञात होना चाहिए राजस्थान का दूसरा शाखा चित्तौड़गढ़ के अंदर हुआ था 1303 ईस्वी में। कब? 1303 ईस्वी में। अलाउद्दीन खिलजी और चित्तौड़ के जो शासक थे राणा रतन सिंह के मध्य हुआ था। हमीर देव अलाउद्दीन खिलजी के बीच नाराजगी का जो कारण था ना वो आपका था मोहम्मद शाह, जो कि हमीर जो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था, जिसको शरण देती थी किसने? किसने शरण दी थी? हमीर देव चौहान ने शरण दी थी। इसी कारण जो ये नाराजगी के कारण और रणथंभौर पर आक्रमण किया था किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। अब आगे बढ़ते हैं, हमीर देव की जानकारी के प्रमुख ग्रंथ अपन देख लेते हैं अच्छे से। हमीर देव के जो प्रमुख ग्रंथ है वो कौन कौन से उसके बारे में अपन देख लेते हैं। हमीर मदमर्दन किसके द्वारा लिखा गया? ये जय सिंह सूरी के दिए, जय सिंह सूरी के द्वारा लिखा गया। बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा हुआ है, मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखना होगा। हमीर महाकाव्य नयन चंद्र सूरी किसके द्वारा लिखा गया? नयन चंद्र सूरी के द्वारा लिखा गया, बिल्कुल आपको याद रखना है। किसके द्वारा? नयन चंद्र सूरी के द्वारा आपका लिखा गया है। अब देखो हमीर हट, हमीर हट जो आपका लिखा हुआ चंद्रशेखर के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा लिखा गया? चंद्रशेखर के द्वारा लिखा गया। हमीर रासो की मैं बात कर लूं तो जोधराज और सारंगधर के द्वारा लिखा गया। हमीरायण भंडाऊ व्यास के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा? भंडाऊ व्यास के द्वारा। हमीर बंधन की बात करो तो अमृत कैलाश के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा? अमृत कैलाश के द्वारा लिखा गया। देखो ये कंफ्यूज करेगा आपको, हमीर मदमर्दन, हमीर महाकाव्य, हमीर हट, हमीर रासो, हमीरायण, हमीर बंधन। तो मेरे साथ का साथ आप याद करने की एक बार कोशिश करना, क्लास में अपन कोशिश करते याद करने की। हमीर मदमर्दन किसके द्वारा लिखा गया? तो जय सिंह सूरी के द्वारा। हमीर मदमर्दन किसके द्वारा लिखा गया? जय सिंह सूरी। हमीर रासो किसके द्वारा लिखा गया? नैनचंद्र सूरी के द्वारा। हमीर रासो किसके द्वारा लिखा गया? जयचंद नैनचंद सूरी के द्वारा लिखा गया। इसके अलावा इसके बाद आ जाओ आप।
सॉरी हमीर रासो जोधराज सारंग, हमीर महाकाव्य है ना, मैंने गलत बोल दिया। हमीर महाकाव्य नैनचंद्र सूरी और हमीर रासो जो लिखा गया जोधराज और सारंगधर के द्वारा लिखा गया। हमीर रासो जोधराज और सारंगधर, ठीक है। इसके अलावा हमीरायण भांडव व्यास, हमीरायण किसके द्वारा लिखा गया? भांडव व्यास के द्वारा, भांडव व्यास के द्वारा। हमीर बंदन अमृत कैलाश के द्वारा, हमीर बंदन अमृत कैलाश के द्वारा। हमीर हट चंद्रशेखर के द्वारा, हमीर हट चंद्रशेखर के द्वारा आपका लिखा गया है, जो कि बड़े इंपॉर्टेंट है। ये आपके कितने छह ग्रंथ है, लेकिन बड़े इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल आपको याद रखने होंगे। हमीर देव ने इतिहास में सत्रह युद्ध लड़े भाई, देखो बड़ा इंपॉर्टेंट। हमीर ने अपने इतिहास में कुल कितने युद्ध लड़े थे? सत्रह युद्ध लड़े थे। उसमें से सोलह युद्धों के अंदर विजयी रहे थे। कितने युद्धों में विजयी रहे थे? तो सोलह युद्धों में विजयी रहे थे। रणमल व रतिपाल हमीर देव को धोखा दिया था, ठीक है। रणमल और रतिपाल कौन थे? तो ये रणमल और रतिपाल, देखो एकमात्र ऐसा शासक थे जिसके सेनापति जो है इतिहास में फेमस है। एक तो आपके रणमल, रणमल व रतिपाल। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो एक धर्म सिंह और भीम सिंह। देखो आपके सामने रणमल और रतिपाल, धर्म सिंह और भीम सिंह, ये जो सेनापति थे ये हमीर देव चौहान के थे, बिल्कुल आपको याद रखना है, ठीक है। आला और उदल, ठीक है, आप कमेंट करके बताना मुझे कौन से शासक के सेनापति थे। तो आला और उदल जो थे, मैं ही बता देता हूँ, आला और उदल जो थे वो परमार्दी देव के थे। वे किसके थे? परमार्दी देव के। जयमल और फत्ता कौन से शासक के सेनापति थे? तो महाराणा उदय सिंह के थे। किसके थे? महाराणा उदय सिंह के, बिल्कुल आपको याद रखना है। और एक अपने कौन से थे? गोरा और बादल। गोरा और बादल जो आपके सेनापति थे वो राणा रतन सिंह के थे। किसके? राणा रतन सिंह के सेनापति थे गोरा और बादल। अब आगे बढ़ जाओ तो ये राणा, ये रणमल और रतिपाल ने हमीरदेव को धोखा दिया था। इसी तरह धर्म सिंह, भीम सिंह हमीरदेव के सेनापति थे जो रणथंभौर युद्ध के अंदर मारे गए थे, ठीक है। राघव देव, राघव देव बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमीर देव का गुरु कौन था? ये इंपॉर्टेंट चीज है, राघव देव था भाई। हमीर देव का जो गुरु था ना वो राघव देव चौहान था। बीजादित्य हमीर देव का दरबारी कवि था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो बीजादित्य तो हमीर देव का दरबारी कवि था, जबकि राघव देव हमीर का गुरु था, ठीक है। हमीर देव चौहान का गुरु था राघव देव, और हमीर देव का जो दरबारी कवि था वो बीजादित्य था। अकबर ने रणथंभौर दुर्ग में टकसाल स्थापित करवाई थी, ये इंपॉर्टेंट है भाई। कौन से मुगल शासक ने रणथंभौर दुर्ग के अंदर टकसाल स्थापित करवाई? तो मुगल बादशाह अकबर के द्वारा रणथंभौर दुर्ग में टकसाल स्थापित करवाई गई थी। खंडार का किला आपका सवाई माधोपुर में है, जाइन दुर्ग भी आपका सवाई माधोपुर में है, जिसे रणथंभौर दुर्ग की कुंजी के नाम से जाना जाता है। रणथंभौर दुर्ग की कुंजी कौन सी है? तो आपका जाइन दुर्ग है। रणथंभौर दुर्ग की जो कुंजी है कौन सा है? जाइन दुर्ग आपका है, ठीक है। एक बार वापस से देख लेते हैं। हमीर मदमर्दन आपका जयसिंह सूरी के द्वारा लिखा गया।
हमीर महाकाव्य नयनचंद्र सूरी के द्वारा लिखा गया। हमीर हट चंद्रशेखर के द्वारा लिखा गया। हमीर रासो जोधराज और सारंगधर के द्वारा लिखा गया। हमीरायण की बात करूं तो भांडव व्यास के द्वारा, हमीर बंधन की बात करूं तो कैलाश अमृत कैलाश के द्वारा आपका लिखा गया है। हमीर देव चौहान ने अपने इतिहास में कुल सत्रह युद्ध लड़े थे, उसमें से सोलह युद्धों के अंदर हमीर देव चौहान विजयी रहा था, ठीक है। हमीर देव के गुरु कौन थे? राघव देव। जबकि हमीर देव के जो दरबारी कवि थे वो कौन थे? बीजादित्य। एक दुर्ग है जाइन का दुर्ग जो कि आपका रणथंभौर में पड़ता है, इसे रणथंभौर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रणथंभौर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है। इसके अलावा देखो रणमल और रतिपाल और धर्म सिंह और भीम सिंह से सवाल आपका बन सकता है, क्योंकि ये जो दोनों ही, ये जो चार सेनापति थे, ठीक है, ये चारों ही सेनापति किसके थे? तो आपको बिल्कुल याद रखना ये किसके थे? हमीर देव चौहान के आपके सेनापति थे। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ तो देखो ये फिर हमारा ऐप है, प्ले स्टोर पर जाकर आप इम्पोर्टेंट इसे डाउनलोड कर सकते हो आराम से। और इस जिले की अगर पीडीएफ चाहिए, आप पीडीएफ लेना चाहते हो तो आपको इस ऐप पर मिल जाएगी। इसके अलावा देखो साथियों, अब आपके एग्जाम से देखो अब रूटीन पकड़ लेंगे, सब इलेक्शन वगैरह सब खत्म हो गया, नई सरकार भी बन गई। तो बस आपसे यही कहना कि वाकई में अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हो तो आपको मेहनत करनी होगी। देखो बिना मेहनत के सिलेक्शन नहीं लिया जा सकता है, ये सौ टका सच बात है। अगर वाकई में आपको सिलेक्शन चाहिए तो आपको एक डेली रूटीन के साथ आठ से दस घंटे रोज़ाना पढ़ने पड़ेंगे। भले ही आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हो, सेकंड ग्रेड कर रहे हो, थर्ड ग्रेड कर रहे हो, असिस्टेंट प्रोफेसर है, आपका स्कूल लेक्चरर है, है ना, एलडीसी हुआ, आपका पटवारी हुआ, वीडीओ हुआ, पुस्तकालय अध्यक्ष का हुआ, आपका छात्रावास अधीक्षक का हुआ, ठीक है, और आपका पशु परिचर वाला हो गया, या फिर आपका कोई भी पियोन वाला एग्जाम हो गया, कोई भी राजस्थान का राजस्थान पुलिस वाला एग्जाम ले लो आप, ठीक है, राजस्थान जेएन वाला एग्जाम ले लो, कोई सा भी आपका एग्जाम है, अगर आप अच्छे रूटीन के साथ पढ़ रहे हो तो आपको सिलेक्शन पक्का मिलने वाला, क्योंकि बिना मेहनत के सिलेक्शन नहीं मिलता। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि देखो छः से आठ महीने बिल्कुल आपको स्टडी करनी है और अपने समय को पूरा पूरा पढ़ाई के अंदर आपको यूटिलाइज करना, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अच्छे से तैयारी कीजिएगा और आपकी कोई क्वेरी हो तो हमें कमेंट ज़रूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, सभी साथियों को धन्यवाद।